दोस्तों, अक्सर हमारे साथ होता है कि हमारे दिमाग में हजार चीज़ें चल रही हैं एंड हम चाहते हुए भी अपनी चीज़ पे कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं। जो काम हम करना चाह रहे हैं, हम कुछ पढ़ना चाह रहे हैं, हम उस पर कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं। तो क्या हम कर सकते हैं, आज इसके बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताने वाला हूं। उसको यूज करके आप अपने ब्रेन को बिल्कुल क्लियर कर सकते हैं, आप clarity पा सकते हैं एंड अपना जो काम है आप उस पर फोकस कर सकते हैं। So hello everyone, welcome to the channel. तो अक्सर आपने देखा होगा कि कभी कभी होता है कि आपकी मानो 2 दिन क्लासेस मिस हो गई या बीमार थे, आपका सिलेबस इतना बढ़ गया आगे कि आपको 2 दिन बाद समझ में ही नहीं आ रहा कि मुझे करना कहाँ से है शुरू, मुझे ये भी करना है, मुझे वो भी करना है, एंड इस चक्कर में आप कुछ भी नहीं कर पाते हैं। या आपको कोई इवेंट लगाना था, कहीं पे आप चले गए, इस सब की वजह से आप करंट से एकदम से डिविएट हो जाते हैं एंड आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि हम आगे क्या करें। तो इसके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसको हम बोलते हैं brain dump. Brain dump क्या बोलता है कि आपका दिमाग आइडियाज सोचने के लिए है, उनको स्टिक करने के लिए नहीं। तो आपका दिमाग सोचने के लिए बहुत अच्छा है लेकिन स्टोरेज के लिए अच्छा नहीं है। वो कोई भी आइडिया को बहुत देर तक स्टोर नहीं करता है। तो आप क्या कर सकते हैं, जो भी थॉट्स आपके माइंड में चल रही हैं, आप एक पेन एंड पेपर लीजिए, उन थॉट्स को आप राइट डाउन, बिल्कुल आप एक एक चीज, जो भी चीज आपको बॉदर कर रही है, बड़ी से बड़ी से लेके छोटी से छोटी चीज आप उस पेपर पे लिख दीजिए। आप अपना दिमाग निकाल कर उस पेपर में डंप कर दीजिए। इसका लिटरल मीनिंग ही है brain dump. ये अकेले एक्सरसाइज करने से आपके ब्रेन के जो मेंटल रिसोर्सेज हैं, सोचने वाले, समझने वाले, जो इन सब टास्क्स ने घेर के रखे हुए थे, इन्होंने उसको कवर किया हुआ था, वो खुल जाते हैं, आपके ब्रेन को clarity मिलती है। अब आपने क्या करना है, इस पीस ऑफ पेपर को लेना है एंड एक रेड मार्कर लेके कोई भी ऐसी चीज जिसके बारे में आप कुछ नहीं कर सकते हैं, जो चीज आपके बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल है, कल क्या होगा, एक साल बाद मैं कहाँ होऊंगा, ये सब पे आपका कोई कंट्रोल नहीं है, आप उनको अच्छे से बड़ा सा रेड क्रॉस लगा के खत्म कर दीजिए। उसके बाद दो ही चीजें बचेंगी, कुछ ऐसी चीजें जिनके बारे में आप कुछ कर सकते हैं लेकिन इमीडिएट नहीं। भाई आपका जो सिलेबस मिस हुआ है, आप उसके बारे में कुछ तो करना ही पड़ेगा आपको, वरना मिस रहेगा। लेकिन आप आज कुछ नहीं कर सकते, आपका आज का शेड्यूल बहुत टाइटली पैक्ड है, आप उसको ब्लू पेन से मार्क कीजिए। एंड लास्ट में आप वो चीजें देखिए जिनके बारे में आप इमीडिएट एक्शन ले सकते हैं, उनको आप ग्रीन पेन से मार्क कीजिए। तो आपके सामने ही एक कलर कोडेड एक डॉक्यूमेंट आ जाएगा जिसमें जो भी रेड चीज है उसके बारे में आपने सोचना नहीं है। जो एक्ट था आपका क्रॉस लगाने का, वो दिमाग की हेल्प करेगा, माइंड की हेल्प करेगा उसके बारे में सोचना अवॉइड करने में। जो ग्रीन चीजें हैं वो है आपका इमीडिएट काम, आपको उनके बारे में अभी के अभी सोचना है, उनके बारे में आपने अभी के अभी काम करना है। तो अगर आप टू do list बनाते हैं, आप उन ग्रीन चीजों को अपने टू do list में इंक्लूड करेंगे। एंड जो ब्लू वाले टास्क हैं, ये वो टास्क हैं जो आपके माइंड में कॉन्स्टेंटली एक हिट किए जा रहे हैं कि ये काम रहता है, ये काम रहता है, उसको आप एक स्पेसिफिक टाइम देंगे कि मेरे पास आज टाइम नहीं है, लेकिन इस सैटरडे शाम 7 बजे से 8 बजे को लेके मैं फ्री रहूंगा, तब मैं इस काम को उस टाइम पे करूंगा। तो आप एक टाइम डेलीगेशन देके अपने ब्रेन के मेंटल रिसोर्सेज को फ्री कर सकते हैं। एंड ट्रस्ट मी, करके देखना, इस एक सिंगल एक्सरसाइज से आपकी clarity इतनी ज्यादा बढ़ जाएगी कि आप इसको बार बार यूटिलाइज करेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट हो, कुछ समझ में नहीं आया हो, then feel free कि आप कमेंट सेक्शन में कुछ भी पूछ सकते हैं and I get back to you. Video अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करना यार, share it with your friends and leave a comment. Thank you, all the best.